एक मार्च 2022 को शिवरात्रि का पर्व मनाया जाएगा। शिव पुराण के अनुसार फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को रात्रि के समय भगवान शिव अग्नि स्तंभ के रूप में भगवान ब्रह्मा एवं विष्णु के मध्य प्रकट हुए थे। वहीं भगवान ने यह आकाशवाणी की थी कि आज की रात्रि जागकर जो भी मेरे लिंग स्वरूप का पूजन अर्चन करेगा, वह मेरे एक वर्ष तक किए गए पूजन का फल प्राप्त करेगा। उसको संसार के समस्त भोग एवं अंत में शिवधाम की प्राप्ति होगी। अन्य मत के अनुसार शिवरात्रि को शिव पार्वती के विवाह के पर्व के रूप में भी मनाया जाता है। किंतु शिव पुराण के अनुसार शिव पार्वती विवाह मार्ग शीर्ष माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि सोमवार को जब चंद्र बुध लग्न में थे तथा रोहिणी नक्षत्र था तथा शिव का एक और विवाह माता सती के साथ चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि रविवार को पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र में हुआ था। कैसे करें शिव जी का पूजन? शिव जी का पूजन करने के लिए शिवरात्रि को प्रातः सूर्य उदय से पूर्व उठकर स्नान करें, फिर शुद्ध वस्त्र धारण कर भगवान शिव का पंचोपचार या षोडशोपचार पूजन करें। अन्न का ग्रहण नहीं करें, क्रोध, काम, चाय, कॉफ़ी का सेवन नहीं करें, टीवी नहीं देखें, दिन भर ओम नमः शिवाय का जाप करने शिवरात्रि के दिन। शिव का पूजन उत्तर की ओर मुंह करके सदा करना चाहिए, क्योंकि पूर्व में शिव जी का स्वयं का मुख होता है, पश्चिम में उनका पृष्ठ भाग होता है, दक्षिण में उनका वाम भाग होता है जहाँ पे माता पार्वती जी बैठती हैं। शिव के पूजन के पहले मस्तक पर चंदन अथवा भस्म का त्रिपुंड लगाना चाहिए। पूजन के पहले शिवलिंग पर जो भी चढ़ा हुआ है उसको साफ कर देना चाहिए। बिल्वपत्र को धोकर वापस पूजन में प्रयोग में लाया जा सकता है। नए बिल्वपत्र चढ़ाने की आवश्यकता नहीं पड़ती, पुराने बिल्वपत्र को धोकर पुनः प्रयोग किया जा सकता है। रात्रि का प्रथम पहर शाम छः बजे से शिव का षोडशोपचार पूजन करें तथा गन्ने के रस से अभिषेक करने से सभी प्रकार के भोगों की प्राप्ति होती है। रात्रि में नौ बजे दूसरा पूजन शुरू करें तथा दही से अभिषेक करें, इससे भगवान प्रसन्न होकर धन की प्राप्ति कराते हैं।
रात्रि को 12 बजे तीसरा पूजन शुरू करें तथा दूध से अभिषेक करें। इस पूजन से प्रसन्न होकर भगवान स्वर्ण यानी सोने की प्राप्ति कराते हैं। रात्रि के तीन बजे चौथा तथा अंतिम पूजन करने से शिव प्रसन्न होकर समस्त भोग तथा मोक्ष तक दे देते हैं। हर अभिषेक पूजन के बाद आरती अवश्य करें। प्रातः किसी ब्राह्मण को भोजन कराकर फिर अपना व्रत पूर्ण करें। ऐसा करने से भगवान शंकर प्रसन्न होते हैं। अलग अलग धाराओं से शिव का अभिषेक करने से उनके विभिन्न फल प्राप्त होते हैं। सर्वप्रथम भगवान शिव को दूध की धारा से अभिषेक करने से मूर्ख भी बुद्धिमान हो जाता है एवं घर की कलह शांत होती है। जल की धारा से भगवान शिव का अभिषेक करने से विभिन्न कामनाओं की पूर्ति होती है। घृत यानी कि घी की धारा से भगवान शंकर का अभिषेक करने से वंश का विस्तार होता है, रोगों का नाश तथा नपुंसकता दूर होती है। इत्र की धारा से भोग की वृद्धि होती है। किसी भी प्रकार के इत्र की धारा से भगवान शंकर का अभिषेक करने से भोग की वृद्धि होती है। शहद से यदि भगवान शिव का अभिषेक किया जाता है तो रोगों का नाश होता है। ईख के रस से यानी गन्ने के रस से आनंद की प्राप्ति होती है। गंगा जल से भगवान का अभिषेक करने से भोग एवं मोक्ष की प्राप्ति होती है। विभिन्न पुष्पों को अर्पण करने का क्या फल है? अलग अलग फूल जो अर्पण किए जाते हैं तो धतूरे के पुष्प शिव को अर्पित करने से संतान की प्राप्ति होती है। एक लाख दुर्वा भगवान शिव को अर्पण करने से लंबी आयु की प्राप्ति होती है। दुर्वा गणेश जी को भी अर्पण की जाती है, शिव जी को भी अर्पण की जाती है। बिल्व पत्र भगवान को अर्पण करने से इच्छित वस्तु की प्राप्ति होती है, जो अपने मन में इच्छा हो वो प्राप्त होता है। जपा के पुष्प से शत्रु का नाश होता है। बेला के पुष्प भगवान को अर्पण करने से शुभ पत्नी की प्राप्ति होती है। हर श्रृंगार के पुष्प भगवान को अर्पण करने से सुख और संपत्ति की प्राप्ति भगवान शंकर कराते हैं। दोपहरिया के पुष्प भगवान को अर्पण करने से, ये एक जंगली पुष्प होता है पीले रंग का, इसको भगवान को अर्पण करने से स्वर्ण यानी आभूषणों की प्राप्ति होती है। आँख, तुलसी दल, अलसी और शमी पत्र भगवान को अर्पण करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है।
शंख पुष्प से लक्ष्मी की प्राप्ति भगवान शंकर कराते हैं। चंपा और केवड़ा के पुष्प शिव पूजन में निषेध माने गए हैं। चंपा और केवड़ा के पुष्प भगवान को अर्पण नहीं किए जाते हैं। इसी प्रकार विभिन्न प्रकार के अनाजे भगवान को चढ़ाने से फल की प्राप्ति, चावल से लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। तिल भगवान शंकर, काले तिल, अगर काले तिल भगवान पे चढ़े जाते हैं तो पापों का नाश होता है। जौ भगवान शंकर के ऊपर अर्पण करने से सुख की वृद्धि होती है। गेहूं भगवान शंकर को अर्पण करने से सवा किलो गेहूं शिव मंदिर में भगवान को अर्पण करके किसी को दान देना से संतान की वृद्धि होती है। मूंग को भी ऐसे ही भगवान शंकर को अर्पण कर किसी को दान करने से सुख की वृद्धि होती है। प्रियंगु से धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष की प्राप्ति होती है। यह सभी अन्न भगवान को अर्पण करने के पश्चात गरीबों में वितरित कर देना चाहिए।